दोस्तों, थोड़ा सा मैक्रो इकोनॉमिक्स की बात कर लेते हैं। माइक्रो और मैक्रो दो इकोनॉमिक्स होता है। मैक्रो ओवरऑल इकोनॉमी को रिप्रेजेंट करता है, माइक्रो कोई स्पेसिफिक एरिया में रिप्रेजेंट करता है। तो इस चैनल पे आपको पता ही है, हम Finance, कॉर्पोरेट और personal वेलबींग, motivation इसके वीडियोस बनाता रहता हूँ। सो आज की कड़ी में थोड़ा नॉलेज सीरीज है, मैक्रो इकोनॉमिक्स से रिलेटेड चीज़ है, और वो है जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। आपने देखा होगा कि जीडीपी अक्सर बड़ी-बड़ी बातें होती हैं कि हमारा जीडीपी इतने जा रहा, हमारा जीडीपी इतने जा रहा है। काफ़ी लोगों को जीडीपी का मतलब ही नहीं पता फ्रैंकली स्पीकिंग, बट हाँ रफली काफ़ी लोगों को इतना तो पता है it is something related to growth of the country. तो उसी की बात करते हैं। एक मनी कंट्रोल डॉट कॉम पे एक आर्टिकल आया था, वो आर्टिकल मैं अपने, अ, कम्युनिटी पेज पे भी डाल दूंगा, आप वहां से ले सकते हैं। और मैंने इसका एक, अ, चैनल बनाया है, अ, फेस, अ, व्हाट्सएप चैनल, तो व्हाट्सएप चैनल पे भी आप कनेक्ट हो सकते हैं, नीचे मैं लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पे भी मैंने दे दिया और वहाँ पे ऐसे बहुत सारी चीज़ें मैं देता रहता हूँ। तो, अ, ये जो आर्टिकल था वो था कि जो इंडिया का मिशन है, जो हमारे पीएम साहब का एक, अ, विजन है कि हम 2047 तक अपने आप को DEVELOPED COUNTRY बना लें, विकसित राज्य राष्ट्र बना लें। अभी हम विकासशील हैं, डेवलपिंग हैं, तो वि-, अ, डेवलप्ड होने में क्या-क्या कंडीशंस होती हैं, छोटा सा डिस्कशन इस, अ, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ने किया है। तो वर्ल्ड बैंक का रिपोर्ट वैसे भी इंपॉर्टेंट होता है और हमें पढ़ना चाहिए आइडियली। इसमें बोला गया है कि अगर हम लगातार आठ परसेंट, एट परसेंट का जीडीपी ग्रोथ करते हैं तो जाके 47 में हम लोग DEVELOPED COUNTRY बन सकते हैं। और फिर उन्होंने तरीका भी बताया है कि टू अचीव 8%, अ, जीडीपी क्या-क्या करना चाहिए। उन्होंने बताया है कि अभी आप 6 और 6.5 के बीच में ऑन एन एवरेज ग्रो कर रहे हैं, which is also very good because आज इस टाइम प्रेजेंटली पूरे, अ, top countries, top economical countries जो हैं उनकी लिस्ट आई थी 30-40, उसमें इंडिया सबसे ऊपर ग्रो कर रहा था। कुछ चाइना 4.2 था समथिंग, और कुछ कुछ कंट्रीज तो 2, कोई 0, कोई माइनस पे भी था। तो इस तरह से ग्रो कर रही है इंडिया, लेकिन वो भी इनफ नहीं है 2047 तक इंडिया को DEVELOPED COUNTRY बनाने के लिए। इंडिया को अगर DEVELOPED COUNTRY बनाना है तो 8% जीडीपी चाहिए, और उसके लिए वुमेन्स को यानी लेडीज़ को, लड़कियों को वर्कफोर्स में ज़्यादा इन्वॉल्व होना पड़ेगा। हमारी जो मैक्सिमम आधी पॉपुलेशन बोली जाती है वुमेन की होती है, तो आधी पॉपुलेशन में भी काफ़ी कम लोग, अ, वर्क करते हैं। सारे लोग की जो अर्निंग होती है, सारे लोग का जो पार्टिसिपेशन होता है वो जीडीपी में काउंट ही नहीं होता। जीडीपी में काउंट तो तब होगा जब उनका, उनकी अर्निंग होगी, उनके सोर्सेस को बैंक के थ्रू हम रोटेट करेंगे। अब घर में एक लेडी काम कर रही है, अ, जो हाउस वाइफ है, उनका जीडीपी में कोई योगदान नहीं, जबकि वो फैमिली को पूरा संभाल रही है। तो और अभी उन्होंने एक रिपोर्ट भी दिया है वर्ल्ड बैंक ने, और उन्होंने बोला है, world bank senior economics Dhruv Sharma ने कहा है कि it is because of low female participation in India workforce, workforce पे। उन्होंने ये भी बताया है India has aspiration to become a high income country by 2027, 47। This will naturally require a faster pace of growth. It is growing around six, six to 6.5. In order to get high income country, it needs to grow closer to 8%, and it will only be possible if female will be more introduced to the workforce. Female are not participating, Mr. Sharma said at the release of World Bank India Development Update Report on October 3, 2023 में रिपोर्ट आया। उसके बाद इन्होंने ये भी बताया कि यहाँ पे आप अब सुनिएगा, and the World Bank noted that while the male and female worker population has increased one, one point five four percent to two point three percent point. अब ये थोड़ा सा बढ़ा है, increase in January March 2023 from the year ago period. It increased in work WPR for women was primarily driven by increase in share of women in unpaid work, as per the data from the government periodic labor force survey. तो ये एक चिंता वाली बात है, और चिंता वाली बात के लिए आज सारे जितने लोग सुन रहे हैं उनके लिए मैं बता दूं कि ये तभी पॉसिबल हो सकता है जब आप लड़कियों को ज़्यादा इनकरेज करो, फीमेल को ज़्यादा इनकरेज करो वर्क करने के लिए, वो कंट्रीब्यूट करें अपने इकोनॉमी में और ऑफकोर्स अपनी फैमिली में। फैमिली भी तो एक इकोनॉमी है, माइक्रो लेवल पे है, उस इकोनॉमी में भी। अभी इसी रिपोर्ट में बोला गया है कि लगभग 1/3 सैलरी ऑफर की जाती है सेम जॉब के लिए गर्ल्स को ऑन एन एवरेज। तो ये भी एक चिंता की विषय है। हालांकि ये सारी चीज़ों में हम बहुत आगे आ चुके हैं, बहुत आगे आ चुके हैं, लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा आगे आने की उम्मीद है। ऑगस्टे काउ में World Bank country director हैं इंडिया के, added that raising the female labor force participation rate was a very important topic for India, and the bank would work with all the stakeholder to raise it to the average level of 50% for emerging market economy for around 25% now. अभी करीब करीब 25% का Share है गर्ल्स का हमारे वर्कफोर्स पे, प्राइवेट सेक्टर में जनरली, उसको 50% लाने की ज़रूरत है। देन उनके हिसाब से इससे प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। फिस्कल स्लिपेज भी है। फिस्कल स्लिपेज पे मैं फिक्स फिस्कल होता क्या है, डेफिसिट होता क्या है, ये मैं बाद में बताऊंगा। इसको हम राजकोषीय घाटा कहते हैं। ये बेसिकली इंडिया के जो इनकम है और उसके खर्चे के डिफरेंस को कहते हैं। खर्चा ज़्यादा हो गया, इनकम कम रहा, तो उस खर्चे को मीट करने के लिए गवर्नमेंट क्या करती है, लोन लेती है। उस लोन, वही वो जो खर्चा एक्स्ट्रा होता है उसे फिस्कल डेफिसिट बोलते हैं, राजकोषीय घाटा। इस पे अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो तब तक के लिए thank you very much, bye bye, take care.